नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आप देख रहे हैं Indian terrace gardening art. और आजकल देखिए सर्दियाँ सर्दियाँ हैं, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, इन चार महीने में बहुत भरपूर सब्जियाँ रहती हैं और छत पे आपको अच्छी खासी हरियाली दिख रही होगी। तो आज के वीडियो का विषय है कि कौन सी सब्जियाँ हैं जो आसान है लगाने में, कौन सी कठिन है। कहने का अर्थ यह है कि बिगिनर्स को किन सब्जियों से शुरुआत करना चाहिए, ऐसी कौन सी सब्जियां हैं जो हर कोई उगा सकता है और उन्हें परेशानी ना आए। तो इसका सबसे <laughs> सटीक उत्तर तो ये है कि जब तक कोई काम हमें नहीं आता तब तक वो कठिन होता है। कौन सी सब्जियां आसान है, कौन सी कठिन, और जब वो काम हमें आने लगता है तो वही काम बिल्कुल आसान हो जाता है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि ये सब्जी कठिन और ये आसान है, बस हर सब्जी का स्वभाव अलग है, थोड़ी सी उसकी मिट्टी की रिक्वायरमेंट, पानी की रिक्वायरमेंट अलग है, सनलाइट रिक्वायरमेंट अलग है। तो जो गार्डनिंग है, कृषि है, वो एक एजुकेशन है, विज्ञान है, तो ज़रूरत थोड़ी सी पढ़ने समझने की है। आप अगर सीख जाएंगे तो हर सब्जी आसान है। फिर भी अब मैं इस बात को लेकर आ, कहती हूँ कि वो लोग जिन्हें बिल्कुल कुछ नहीं आता वो क्या लगा सकते हैं, किससे शुरुआत करें, वो पालक से शुरुआत करें। ये भाजी ऐसी है कि ये हर मौसम में हो जाती है, छोड़कर मई की गर्मी, भीषण गर्मी, तब आप अगर पालक लगाएंगे तब भी अगर ग्रीन नेट के नीचे लगाएंगे तब ये हो जाएगी। तो यदि आप बिगनर हैं तो आप शुरुआत पालक से करें। दूसरी सब्जी आ जाती है मेथी। इसे मैं डिफ़िकल्ट सब्जी की श्रेणी में डालूंगी। डिफ़िकल्ट इसलिए कि इसको एक निश्चित तापमान चाहिए और उस तापमान से आगे पीछे होने पर ये गलने लगती है और गल के गिर जाती है और मर जाती है, और इसमें फंगस अटैक भी होता है। कौन सा तापमान चाहिए इसके लिए? मेथी आप देखिए मार्केट में भी ठंड में ही मिलती है। तो जब हमारी रातें लंबी होने लगती हैं, आसमान से ओस झरने लगती है, वो वाला सीजन इसे चाहिए। और दिन के टेम्परेचर और रात के टेम्परेचर में भारी बड़ा अंतर होता है, तब ये मेथी गल जाती है। क्योंकि दिन में जब इसके ढेले, मिट्टी के ढेले गर्म होते हैं और इसका तना बड़ा कोमल होता है, जब ये छोटी होती है तो ये इसको गला देते हैं। तीसरी सब्जी टमाटर है, इसे मैं सरल सब्जी की श्रेणी में डालूंगी। बस एक ही परेशानी है इसकी कि इसमें कभी-कभी लीफ कर्ल वायरस या कुकरा रोग होता है, बाकी ज़्यादा इसमें दिक्कत कुछ होती नहीं है। और उसके लिए गांव में देसी इलाज होता है, लोग राख जो है ना, लकड़ी की राख, चूल्हे की राख इस पर छिड़कते रहते हैं। तो राख कई चीज़ों से बचाती है। जो कर्ल वायरस होता है उसे एक वाइट फ्लाई लेकर आती है। पत्ती की लीव राख से ढकी रहती है तो वाइट फ्लाई जब अंडा उस पर देती है तो पत्ती की लीव पर नहीं जाती, नहीं जाते और काफ़ी हद तक बचाव हो जाता है। बाकी इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। अगर आप खा कर पके हुए टमाटर भी फेंक देंगे क्यारी में और वो अपने आप उग आएंगे तो वो भी आसानी से हो जाते हैं। ज़्यादा कुछ इसके लिए केयर नहीं करना, इसके लिए कुछ अलग से विशेष, अलग से स्पेशल मिट्टी नहीं बनाना है। तो मैं इसे आसान सब्जी की श्रेणी में डालूंगी। बस लीफ कर्ल वायरस कब लगता है? जब हम समय से पहले या समय से बाद। जहाँ तक समय की बात है हर सब्जी के लिए, और ये तो आप अगर गार्डनर हैं तो कर कर के सीखेंगे। एक एपिसोड में इतना सब कुछ नहीं बताया जा सकता, लेकिन ये है ना, गर्मी में भी टमाटर हो जाते हैं तब तक जब तक पच्चीस, पच्चीस छब्बीस डिग्री सेल्सियस तक तापमान रहता है। जहाँ अट्ठाईस तीस क्रॉस करता है तो फिर टमाटर का पौधा रहेगा, फल नहीं लगेगा, फ्रूटिंग नहीं होगी, फूल झड़ जाएगा। ओवर वाटरिंग से टमाटर का फूल झड़ जाता है, इस पर ध्यान रखें। ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी केयर है। फुल सनलाइट चाहिए, ओवर वाटरिंग नहीं चाहिए, और कभी-कभी राख छिड़कते रहें, नीम ऑयल है तो नीम ऑयल छिड़कते रहें। इतना कर लेंगे। सही समय पर इसकी, इसकी पौध लगाएं, अगेती या पछेती न लगाएं। अगेती मतलब समय से पहले ना लगाएं। अक्टूबर नवंबर में इसकी रोपाई होती है, उधर फरवरी मार्च में होती है और फिर जुलाई अगस्त में होती है। इन महीनों में आप लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। छाया में रहेगी तो फ्रूटिंग अच्छी नहीं होगी। अब बात कर लेते हैं तीसरी सब्जी। तीसरी सब्जी है फूल गोभी। मैं इसे बिल्कुल ही सरल श्रेणी में डालूंगी। मेरा जो अपना अनुभव है वही मैं आपसे साझा कर रही हूँ। मैं कोई कृषि वैज्ञानिक नहीं हूँ, ये बात मैं हर बार हर वीडियो में कहती हूँ। और वो इस तरह कि अभी तक कभी मुझे गोभी में कोई परेशानी नहीं हुई। मैं एक साधारण मिट्टी बनाती हूँ जिसमें कि थर्टी पर, थर्टी परसेंट के आसपास खाद रहता है। देखिए, एक चीज़ मैं बार-बार नहीं आपसे कहूँगी कि मिट्टी में कितने प्रतिशत खाद, क्योंकि अगर छत पर सब्जियाँ उगाना है तो खाद की अच्छी मात्रा चाहिए। कुछ प्रश्न आते हैं कि यदि गोबर की खाद न हो तो, वर्मी कंपोस्ट न हो तो, तो सब्जियाँ नहीं हो सकती, खाद युक्त मिट्टी चाहिए बस, और ज़्यादा कुछ इस पर कुछ दिक्कत नहीं। लौकी, तोरी, करेला ये एक श्रेणी में रख देती हूँ। ये हम बरसात में लगाते हैं और फिर हम ये फरवरी मार्च में भी लगाते हैं।
तो ये बेल वर्गीय सब्जियां कद्दू, लौकी, तोरी, करेला।
इस बार मैंने विंटर में भी बीज लगाए हैं और वो मेरा पहला अनुभव होगा। बरसात में उगाना बहुत आसान है, बस गर्मियों में थोड़ी सी एक्स्ट्रा केयर लगती है। अगली सब्जी है जुकीनी।
अब इसके बारे में मैं अगर राय दूंगी तो मैं हर बार मैं सच बोलती हूँ, एक्चुअली मैं पहली बार उगा रही हूँ और मुझे पहली बार में सफलता मिली है, तो मैं इसे आसान की श्रेणी में डाल देती हूँ। हाँ, इसमें थोड़ा सा स्पाइडर माइट्स का अटैक हुआ था, तो हमने शुरू में ही नीम ऑयल में थोड़ा मीठा सोडा मिलाकर एक लीटर पानी में five M L neem oil, ten drops shampoo और दो चुटकी मीठा सोडा मिलाकर हमने स्प्रे कर दिया था। बाकी इसने हमसे कोई सेवा नहीं करवाई है। फुल सनलाइट इसको चाहिए, थोड़ा बड़ा कंटेनर चाहिए, मिट्टी खाद युक्त चाहिए। बीच में मैंने इसमें सरसों की खली का लिक्विड मैन्योर डाला है। तो मैं इजी सब्जियों में फिर से बताती हूँ, पालक बिल्कुल इजी है, जुकीनी इजी है, गोभी इजी है और टमाटर इजी है। मेथी थोड़ी ट्रिकी है, मिर्च भी अगर अब आएगी अभी आगे तो मिर्च भी थोड़ी सी ट्रिकी है। तो बिगनर हैं आप तो पालक तो वो ही डालिए। अब ये आ गया बैंगन, और मेरी लिस्ट के हिसाब से सुपर इजी, इजी ही नहीं सुपर इजी, बस सनलाइट फुल चाहिए, बस आप लगा कर भूल जाएं। और मिट्टी तो मैं फिर कहूँगी, मिट्टी तो अच्छी चाहिए, मिट्टी भोजन है, पौधों का भोजन अच्छा होगा तो सेहत अच्छी होगी। और अगली सब्जी देखिए मिर्च। तो जो मिर्च है ना, मैं इसे डिफ़िकल्ट की श्रेणी में डालती हूँ। इसके साथ थोड़ी सी परेशानी है कि लीफ कर्ल वायरस बहुत आता है। कई बार ऐसे भी हुआ मेरे साथ कि मैंने पौध लगाई, पूरी पौध पे वायरस आ गया और मुझे पूरी उखाड़ के फेंकनी पड़ी। लेकिन मैं हार नहीं मानती, मैं फिर लगा देती हूँ। और उस बार बार लगाने के क्रम में मैंने सीखा जब इनका एक अच्छा सीज़न होता है, जैसे कि अभी मैंने लगाई अक्टूबर नवंबर में, अक्टूबर में लगाई है तो ये अच्छी चल रही है। बरसात में ज़्यादा वायरस आता है, ये मेरा अनुभव है और इसका सटीक कारण कृषि वैज्ञानिक बता बता पाएंगे कि क्या है। लेकिन मेरे अनुभव से अगर आप ठंड में मिर्च लगाएंगे तो वायरस कम आएगा। अभी तक मैंने इस पर राख भी नहीं छिड़की, कोई दवा नहीं छिड़की है, लेकिन अगर हो आपके पास तो राख छिड़कते रहना ठीक है। इस पर राख का पानी भी स्प्रे करते हैं हम, जैसे कि राख को पानी में गला देते हैं और फिर वो सेट हो जाते हैं तो उसका पानी कभी स्प्रे करते हैं। और छाछ का एक फंगिसाइड बनाते हैं, छाछ को तांबे के बर्तन में कई दिनों तक रखकर छोड़ देते हैं, फिर उस छाछ को पतला करके छान लेते हैं, थोड़ा सा पतला करके और कपड़े से छान के और बॉटल में भर के रख लेते हैं। तो ये जो सब्जी है बैगन, वो सुपर इजी है और मिर्च थोड़ी सी डिफ़िकल्ट की श्रेणी में है। अब धनिया पत्ती, ये भी डिफ़िकल्ट की श्रेणी में है। इसको क्यों है डिफ़िकल्ट? इसको एक निश्चित तापमान चाहिए, बोने का तरीका भी, पौधे बोने का तरीका चाहिए, थोड़ी डिफ़िकल्ट श्रेणी है। कैसे क्या बोते हैं मैं कभी मैं पूरा इस पर बनाऊंगी और मेरे चैनल पे पड़ा भी होगा। ये भी सुपर इजी है कुंदरू, इसकी कलम एक बार लग जाती है और नीचे जड़ बन जाती है, बस वो जड़ परमानेंट हो जाती है। जंगली बेल है, आप बहुत आसानी से इसे लगा सकते हैं। अगली है अदरक।
अदरक की प्रजाति में आ जाती है हल्दी। अदरक हल्दी दोनों सब्जियाँ ऐसी हैं बिल्कुल सुपर इजी। इनके पत्ते भी यूज होते हैं, हल्दी के तो नहीं, अदरक के यूज होते हैं। लेकिन इसमें बस एक ही परेशानी है, आठ नौ महीने की फसल है, आपका कंटेनर आठ नौ महीने के लिए घिर जाता है। और ये देखिए मैंने लौकी लगा रखी है, ये बस एक्सपेरिमेंट है। अगर आप सरल कठिन के चक्कर में रहेंगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। मैं कहती हूँ प्रयोग कीजिए। अगला प्रयोग ये देखिए, आप प्याज के कंद लगा दिए हैं। प्याज और लहसुन की गंध का ऐसा कहते हैं कि आप हर गमले में दो चार बल्ब गड़ा दें, प्याज के भी गड़ा दें, लहसुन के भी। ऐसा करने से कुछ कीट पतंगे ऐसे होते हैं जिन्हें इसकी स्मेल पसंद नहीं होती, वो फिर आपकी क्यारी में आसपास नहीं आते और उस हिसाब से काफ़ी फ़ायदेमंद काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। बाकी आप देखिए हल्दी, ये अगली सब्जी है। हल्दी और अदरक एक ही तरह की सब्जियां हैं, एक ही तरह की केयर है। इनको सैंडी सॉइल लगती है, आठ नौ महीने की फसल होती है, आठ नौ महीने में आती है। और देखिए हल्दी का फूल जो काफ़ी पहले खिला था और अभी तक बचा हुआ है, थोड़े दिन बाद इसके पत्ते मुरझा जाएंगे और फिर हम फसल ले लेंगे। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं और फिर उगाएं ये आसान सब्जियां। और जब आप सीख जाएंगे ना करते करते, तब आपके लिए हर सब्जी उगाना <laughs> आसान है। और आप ये भी समझ गए होंगे कौन सी सब्जियां आसान हैं और कौन सी सब्जियां कठिन हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।